सीसामऊ उपचुनाव का परिणाम आ चुका और samajwadi party की naseem solanki जीत गई। कानपुर की ये सीसामऊ सीट काफी समय से सपा के पास थी। इसी सीट पर जहां वोटिंग वाले दिन कहा सुनी हुई, धरना हुआ, धक्का मुक्की हुई, तमाम आरोप प्रत्यारोप लगे, यहां तक कि ईवीएम जहां रखे गए वहां तक भी धरना दिया। इन सब के बीच परिणाम आ चुका है। कैसे उतार चढ़ाव रहा है उसको जानने के लिए इस वक्त जो News18 के कैमरा में जितने भी कानपुर के सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पॉलिटिकल बीट से रिलेटेड हैं, जनरल बीट से रिलेटेड हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। चलिए हम शुरुआत करते हैं। सर, आप कैसे देखा इस चुनाव को? सर, आपने फर्स्ट डे से अभी तक।
ये फर्स्ट डे से जैसा हमने देखा है, ये सत्ता बनाम सपा samajwadi party चुनाव था, लेकिन जनादेश ने ये साबित कर दिया है कि जनता ही सर्वोपरि है। उन्होंने सपा को जनादेश दे दिया है। अभी तक जो सिनेरियो था कि कहीं ना कहीं जो भाजपा प्रत्याशी की जो सुरेश अवस्थी रहे, कहीं ना कहीं उनकी जो छवि थी यहाँ वो बहुत काम कर गई। भाजपा मुस्लिम वोटर्स को मनाने में पूरी तरह कामयाब नहीं हुई। कटोगे बटोगे जैसे बयानों से मुस्लिम पूरा एकजुट हुआ और कहीं ना कहीं सीसामऊ सीट पर हिंदू वर्सेस मुस्लिम चुनाव हुआ, ध्रुवीकरण हुआ कटोगे बटोगे जैसे नारों से। जिस दिन मतदान की अगर बात करें तो मतदान वाले दिन भी पुलिस प्रशासन जिस तरीके से एक्टिव था आ, आ, मतदान को प्रभावित करने में, लेकिन वो कहीं ना कहीं कामयाब नहीं हुआ और दबाव में लोगों ने जमकर वोट किया और जो मैंडेट मिला वो samajwadi party के पक्ष में रहा।
सर, आपने इतने इलेक्शंस देखे लगातार, तब बारीकियां देखे और इस चुनाव को भी आपने बारीकी से, इसमें मुख्यमंत्री ने तीन बार रोड शो किया, दो बार सभा की, इवन यहाँ samajwadi party के नेताओं ने डेरा डाला और यहाँ तक कि भाजपा ने। अब जब रिजल्ट आ गया क्या कहेंगे सर आप?
देखिए, जो आप चुनाव का ट्रेंड था आपकी बार का, ये फिर एक बार सामाजिक ताना बाना और पीडीए पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का जो नारा था akhilesh yadav का, वो यहाँ पर कामयाब हुआ है। बटोंगे कटेंगे और हिंदू वाली जो बात चल रही थी उसको लोगों ने नकार दिया है। उसका कारण क्या रहा कि आप खुद देख रहे हैं कि बसपा को यहाँ पर डेढ़ हज़ार वोट ही मिल पाए पूरे चुनावी ट्रेंड में, और सपा और भाजपा में सीधा टकराव हुआ। उस पर भी जो हिंदू बहुल इलाके थे वहाँ भी सपा को वोट मिला। इससे साफ है कि पीडीए का जो नारा है वो इस समय चल रहा है।
सर आप बताइए, आप पॉलिटिकल बीट भी देखते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव देखते हैं, इस चुनाव में कई चीज़ें ऐसी थी जो चर्चाओं में रही, तमाम झगड़े हुए, विवाद हुए, ईवीएम के बाहर धरना दिया, अब कैसे देख रहे हैं सर आप, क्या कहेंगे जब रिजल्ट आ गया?
सपा की सपा की जो प्लानिंग रही वो कभी भी भाजपाइयों ने लगातार हमले किए, चाहे वो वो वनखंडेश्वर मंदिर में वो मतलब जल चलाने गई हो या उन्होंने कोई भी अपनी बात कही हो, लगातार उन्होंने सपा जो जो प्रत्याशी हैं उनके पति जो जेल में हैं उनको हमेशा नीचा दिखाया, हर जगह उन पर हमला किया। सीएम की जो जो रैली हुई हमेशा उनको वो किया। इसी का परिणाम है और नसीम ने इन सब का जवाब अपने आंसुओं से दिया और उन्होंने चुनाव वाले दिन एक एक बूथ जाके हाथ जोड़ के वोट मांगा और उन्होंने जहां झगड़ा भी हुआ वहां भी हाथ जोड़ा। इसका उनको।
आया बाबा भोले का आशीर्वाद तुझे मिलेगा और मुझे लग रहा है कि वो वैसा ही हुआ।
ऐसा हुआ। सर, एक चीज कोई खास आपके जहन में आई हो इस चुनाव को लेकर, अब जब परिणाम सामने आ गए और सपा की इस इस सीट से जीत हुई, क्या चीज सामने आई?
सबसे पहले तो अभी तक जो इनका नारा चला था कि बटेंगे तो कटेंगे और उसके अगेंस्ट नारा दिया गया था कि जुटेंगे तो जीतेंगे, तो इस चुनाव में वही हुआ, जुटेंगे और जीतेंगे वाले उन्होंने अपनी बात तय कर दी है। जो मुस्लिम महिलाएं थीं वो बहुत ज़्यादा संख्या में बाहर निकली और उसी का नतीजा है कि आज सपा इतनी ज़्यादा उससे जीत रही है।
तो आप देख सकते हैं कि ये वो कानपुर के प्रतिष्ठित प्रतिष्ठानों के संवाददाता थे, कुछ फ्रीलांसर्स हैं जिनका ये कहना है कि इस चुनाव में तमाम ऐसी चीज़ें थी जो सामने आई जिसकी वजह से samajwadi party की प्रत्याशी थे सिंपैथी वोट बहुत हद तक काम किया। बिजनेस आशीष पांडे के साथ अमित गंजू, News18 कानपुर।